छप्रा में काट से बनी देवी का है प्राचीन मंदिर। नींती लक्री से बनी हैं मूर्तियां। काट वाली देवी के दर्शन करने वाले भक्तों की पूर्ण होती हैं मनों कामनाएं। चप्रा जहर के कट्रा मुहले में प्राचीन काठ की देवी का मंदिर अवस्थित है। इस्थानिय लोगों के अनुसार यहां मादुर्गा की प्रतिमा लगभग 300 वर्ष पूर्व इस्थापित की गई थी। मादुर्गा के साथ साथ अन्य देवताओं की प्रतिमा नीम के लकरी से बनी है। जिस कारण इस मंदिर को काठ की देवी कहा जाता है। मंदिर की देखरे करने वाली सुनीता देवी बताती हैं कि उनकी नानी लाखु देवी पूर्व में मंदिर की देखरे करती थी। उनकी नानी ने उन्हें बताया था कि उनके पुरवजों को स्वपन आया कि लक्री की मूर्ती बनाई जाए जिसके बाद मंदिर के ही परसर में इस थित एक नीम के पेड़ की लक्री से मूर्तियों का निर्मान कराया गया और उसकी स्थापना की गई उन्होंने बताया कि इतनी पुरानी होने के बाद भी लक्री आज भी जसकी तस है कि यह 300 साल वर् leopard का पुराना मंदीर है तब काकृ वरी दुटाजी के नाम से प्षची है यहां बहुत पहले होने है कि धिम का पेर था बहुत बुराना मेरी नानी जैसे बताती थे कि उसी पेर का उस अपना में दिखा बटाया लिए सपने में आके अपना, और मेरी नानी के जो भाई थे, वही देने के नानी के अपना और मेरी नानी के मतलब अपसे ऑपना, कि सम्हारीय किजिए अपना, वही नानी अपना करने लगी कि ये मंदिर जो था पले खप्रेला था, मेरी नानी जैसे बनवाई नहीं गुड़ाई परवाई अपना, कुड़ा तुटता था, गिजुर जाता था तो वही बनवाई अपना, मेरी नानी के जिसे नाम था लाको देगे, उसके बाद अपना मात समभा में लोगी, जब नानी का वैसे ही होता है, करना था खापन सब अपना होता है, पेंट उन सब होता है, बहुत महत्व है इस मंदिर का, और मैं छप्रा में जब 2002 में आया, ऐसे तो मैं छप्रा का बासी हूँ, लेकिन छप्रा में पर्मनेंट रहने के लिए जब 2002 में आया, तब से मुझे बताया गय है इस मंदिर के बारे में कि जैसे जगनाची के मंदिर है भगवाई जगनाथ की मंदिर में लकरी की मुर्थिया है वैसे ही नीञी मोटरी बने ओग लिए मुझे मैं जब यहां आता था अ कोड़ी में टो जब आता था तो इस करम में लोगों अनुको शौपण में आया कि आहाँ लकडी के मूर्थी वाली मंदिर बनवाऊ तो उन्होंने कहां कि यहां एक नीम का पिर था तो उन्होंने कहा कि लकरी के मुर्थी कैसे बनती है तो बन जाएगा और कारीगर आ जाएगा भगवान की किरपा माता जी किरपा कोई कारीगर आया और कहा जी यहां तो हम मुर्थी बनाएंगे और वह मुर्थी बनाएंगे तो लकरी की मुर्थी बनाएंगे तो बनेगी कैसे कहां से लकडी आएगी तो इसी निम्में से हम लकडी लेकर और मुर्ती बनाएगे और तब से ये मुर्ती बनी है और सब लोग शप्रा जिला के लोग जानते हैं कार्ट के देवी जी के नाव और कार्ट के देवी जी लेकिन नहीं जानते हैं जे कार्ट के तो मैं समझता हूं कि जैसे जगनाज जी का महत्त है। वैसे चपड़ा में काट के देवी जी का महत्त है। चुकी यहां भी लक्री और यह लक्री बिल्कुल आप देखेंगे। एक ठुप कहीं दो धाई तीन सो बरस की बात है लेकिन लकरी में कहीं कुछ नहीं आया आज तर छप्राजीला के लोगों को लिये यह धरोहर है जो भावना लेकर आते हैं उसकी भावना की पूर्थी अवस्य माता जी करते हैं हर साल नवरात्री के पुर्व मंदिर और मूर्थियों को रंगा जाता है नवरात्री में इस मंदिर में विशेश पूजा अर्चना होती है श्रद्धालू दूर दूर से मंदिर में पूजन के लिए पहुशते हैं भक्तों के अनुसार माता अपने हर भक्त की मनो कामनाओं को फूर्ण करती है